मेरा नाम आश्विनी जेन है और मैं जेन हेरिटेज फाउंडेशन का सेकेटरी हूँ इंडिया से किस सीटी से बिलाउं करते हैं? मैं न्यू डेली से बिलाउं करते हूँ मेरा नाम है विमल शाह और मैं मुंबई से हूँ इनकी फैमिलीज वालों की तरफ से तो इनको बहुत डर था, सब मना कर रहे थे, लेकिन फिर भी मैंने इनकी हिम्मत बढ़ाई, मैंने का ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है, अच्छा फरे दूसरा मैंने इनको सबसे बड़ा एक जो रीजन बताया, अगर किसी की मौत ल उतना में उसे पता चला ये इंडियन है, उसे पता नहीं था, तो पैसे लह लिए, तो वहाँ से लड़का दोड के हमारे पास आया सुनाया आपने और हिंदू कोई मजब नहीं है यह दू सिविलाइजेशन है और इस पर रहने वाले वह दू किलाते थे अभी आप मुसलमानो तो आप हमने अब देखकर भी आए हम ये condition भी देखिया अभी दिखने में अच्छा लगता है लेकिन वो मंदीर की तरह नहीं है अभी इस वक्त उसमें उसमें चारो और दिवाल है और उपर शिखर है मंदीर में अंदर जाने का दरवाजा नहीं है लेकिन यहां पैर की बात करें अगर यह इंडिया और पाकिस्तान का मैं बहुत ज़ादा का नहीं समझता हूं हां बस यहां थोड़ा सा क्या है लोग ज्यादा खुश दिल हैं हां बहुत लाओड है जैसे मालेश उसको देखके मेरा भी मन डोल गया तो यह चीज हमारे को इंडियों डिल्ली डिली में नहीं मिलती ह यह सब चीज़े और जिस तरह से हम बैठे हैं अभी जूस कॉनर पे इस तरह से मतलब महौल कम मिलता है और यहां के लोगों का थोड़ा कुछ बेहतर है और बड़ा गुल मिलके रहते हैं क्या आप पाकिस्तान में मजूद हैं तो आपको कहा गया होगे यहां पे अगर आया त तरीव करनी हैं पाकिस्तान की मैं मैं ऐसा नहीं है ऐसा कभी नहीं है जो मुझे अच्छी नहीं लगेगी जो फील होगी मैं आपको डेफिनिटली बताऊंगा उसका एक सबसे बड़ा रीजन यह है कि आपको जूट को कब तक चलाते रहोगे यह तो है मतलब ज्यादा देर कभी च्छी नहीं है डिविडियो के बहुत बात सुनते हैं अगर डिल्ली की बात करें मंबई की बात करें कि आये दिन कोई ना कोई एड़लोक हो रहा हuke हम देखते हैं उसके पर वीडियो भी रिकार्ड करते है मुझे यह बताएं वहां पे डिवेट में डवां रही है और उसमें डेवलपमेंट की बहुत सारी बाते होती है आप यह टॉपिक पर भी बहुत फोकस करते हैं लाहूर एंशन सिटी है तो यहां पर डेवलपमेंट भी है हमें पुराना टाइप का सिटी भी देखने मिलता है डेवलप जो न्यू टाइप का है वैसा भी देखने मिलता है हमारे यहां भी cities इस तरह कही है सारे और compare करें तो मैं जो चीज पूछना चाह रहा हूना सर देखें मैं कभी इंडिया नहीं किया आप इंडिया सारी दिन्दगी रहे हैं हम वहां पे आए दिन खबर सुनते हैं आज ये प्रोजेक्ट लाँच हुआ आज ये वाला पुल जो नहीं से ब्रिज है वो पीम मोदी ने लाँच किया या इस तरी के से उसके नेगरेशन की कभी हम कोई रेलवे सिस्टम के आज जी जी उसमें इंडिया में बुलर ट्रेन ये ट्रेन वो ट्रेन मैं उस हवाले से बात कारूं बिल्डिंग्स रोड़ जो है वो हैं ड्यालमेंट इंफ्रास्रक्चर की बात करें वह हवाले से मैं कहूंगा कि यहां पर अभी बहुत डेवलप्मेंट करना बाकी है काम होने वाला बाकी है अभी विरॉड पर हम सेवेंटी सीसी की बाइक्स देख रहे हैं 100 CC की बाइक्स देख रहे हैं तो वायी से भाइक्स अभी वहाँ पर देखने भी नहीं मिलती है यह पर हूंकि यह हमारी में वाले से तक यह उसका मोखा नहीं मिला है लेकिन मुंबई में रेलवे का जो नेटवर्क है लोकल ट्रेंज का जो नेटवर्क है आपने कभी वीडियो में देखा भी होगा राइट लैक्स ओफ पीपल ट्रावेल एवरी डे डे गो फ्रम होम तो आफिस इन दे ट्रेंट अच्छा आपने बोला कि आप मेरी वीडियो द आपको क्या लगता है कि यहां पर जो हम काम कर रहे हैं लोगों की अवेर्नेस के लिए इसका फाइदा नजर आएगा आने वाले डेफिनेटली येस आप आप जो भी वीडियो बनाते हैं उसमें एक मैसेज होता है और जहां पर भी आपको लगता है कि थोड़ी सी सोच से आपने जाब पहले बात हो रिधा रही है 1981 dizわかेलं चां़िक कर रहे हैं हाँ पैनावा और उसमें कोई फरक नहीं है लोगों की शौक मौजमस्ती में कोई फरक नहीं है लेकिन धूल मिटी गर्दा मतलब इतना ट्रैफिक और इतना पॉलिशन हो गया है कि वो जो लाहर का जो असल मज़ा था ना हाँ वो मज़ा अब जरा मुझे हमारे पाकिसान में तो यह कहा जाता है जहां पर जोन साथ धुमा हो जहां पर ट्रैफिक व्यादा हो वो जोन साथ ड्वैलफमेंट की निशान नहीं होती है देखिए सबका अपना अपना चश्मा है मैं किसी के चश्मे को बदल नहीं सकता जो मुझे लग रहा है मैं अपने नजम से आपको ब दिखाया जाता है जिस तरीके से आए दिन प्रोटेस्ट हो रहे हैं कोई सेव नहीं ऐसा कुछ बताया जाता है मुझे बताएं आप यहां पर क्या फिल कर रहे हैं ऐसे इंडियन यहां लाहूर की अनार कली बहुत बड़ी मार्किट में बैठे हैं क्या फिल कर देखेंगे कोई ऐसा इश्यू लग नहीं रहा है ऐस सच देखेंगे तो मैं अगर यहीं स्ट्रीट में कहीं गूम रहा हूं तो मुझे भी लोग पाकिस्तानी समझेंगे आप भी इंडिया कभी आएं और हमारे साथ गूमेंगे तो कोई आइडेंटिफाई नहीं कर पाएगा कि यह पा उसे डिसकस करने बैठेंगे तो बहुत सी चीजें सामने आएंगी बड़ा सर आप से क्वेस्टन यह है मेरा कि आप मुझे यह बताएं कि पाकिस्तान का वीजा हमें यह ऐसा लगता है कि इंडिया में मुश्कल मिलता होगा इंडिया वालों को ऐसा लगता है कि इंडिया हमारे पूरानी इबादत गाएं थी जो हम छोड़ गए थे हमारे 75 साल में किसी ने कोशिश नहीं करी कि हम उसको वापिस डवालप कर सके पाकिस्तान की तरफ से भी तो मैंने उसके पीछे पढ़ा रहा पढ़ा रहा अल्टिमेटली फिर जब गॉर्मेंट ने देखिया कि बंदा जान नी छोड़ा जान नी छोड़ा तो फिर आपको वीजा मिला फिर मैंने वहां अपने लोगों को त्यार किया कि यार चलो कोई ऐसी बात नहीं है मैं बैटा हूं लोग क्या कहते थे लाइक आपने ये सर को बोला और जो मजीद लोग आपके साथ आएं आपने तो पहले विजट किया इनको बोला उन्होंने क्या बोला आपको के भाई पाकिस्तान नहीं जाएंगे सब इनकी फैमिलीज वालों की तरफ से तो इनको बहुत डर था सब मना कर रहे थे लेकिन फिर भी मैंने इनकी हिम्मत बढ़ाई मैंने ऐसा कुछ नहीं है ऐसा कुछ नहीं है अच्छा फरे दूसरा मैंने उनको सबसे बड़ा एक जो रीजन बताया अगर किसी की मौत लिख सबस्त मतलब माल रोट पे आपके सारी मतलब आने जाने नहीं दिया जारता उसके बावजूद भी हम लोग आए हिम्मत करके लेकिन यहां तो कुछ भी नहीं है इसा मंदिर की जो कंडिशन है देखा आपने कैसा फील हुआ दुख हुआ अच्छा लगा क्या कहना जाएंगे देखे हम जहां तक सवाल है मंदिर और यह सारी चीजों का हम लोग तो आलमोस्ट 99% सारे जो हमारी अवाम है वो भूल चुकी है पर मेरे जैसे लोग जो है मैं कोशिश करेंगे तो वापिस सारी चीजें जिन्दा हो जाएंगी बिल्कुल ऐसी बातार कोशिश करनी चाहिए हमेशा कोई भी काम है अगर उसके लिए आप कोई एक स्टेप लेंगे तो ही कुछ काम कंप्लीट होने की उमीद होगी मंदिर देखे आपने जैसे आप बतार आप गुजरावाला गे आपने लाहोर में और कुछ मलब मुफलीट एरियाज के जो मंदिर हैं विजट किये किस कंडिशन में थे एमानदारी से बताइएगा देखें मेरी कोशिश होती है कि जो साच यह हो सामने लाया जाए लाहोर में अनारकली चोक में जो मंदिर है हमार वो मैंने पहले की कंडिशन भी देखी है कि जब गिर गया था और अभी रिस्टोरेशन हुआ लास्ट एर उसका इनावगिरेशन हुआ यह अभी और अभी देखकर भी आए हम यह कंडिशन भी देखी है अभी दिखने में अच्छा लगता है लेकिन वो मंदीर की तरह नही प्लस just a second this हुरेक न का एक सब्सक्राइबां अर्प कर दो मंदीर बिल्ड किया जाता है तो अभी जो हो हमारे दिया लेकिन अख्रम ने उसकी याद काएम रहेगी कि यह मंदीर था और आज भी है उसकी रिजन मैं बताता हूं कि या वज है कि सिरफ प्रस्रक्च्र बना दि इसके अलावा हम गुज्रावाला गए थे गुज्रावाला में आत्मा राम जी की समाधी मंदिर है वो मंदिर की भी हालत उतनी अच्छी नहीं है हमें इतना हमें थैंक्फूल रहना चाहिए कि यह मंदिर बचा हुआ है structure है अभी भी वहां पर उतनी अच्छी हालत नहीं है लेकिन उसे करेंगे हम अभी दिरे-दिरे हमारी ये first visit है दिरे-दिरे I am sure Pakistan के इधारे भी उसमें interest लेंगे और उसको restoration करेंगे हम भी थोड़ा उसमें हमारा तरफ से योगदान देंगे यह common public की बात करें आम Pakistanis की या आम इंडियन की बात करें सोच में जाहरी बात है like मेरे से आपकी बात हुई आप जहां hotel में ठह रहे हैं वहां के लोगों से आपकी बात हुई यह जहां पर भी आप खाने पीने के लिए जाते हैं बात होती है सोच में क्या फरक है मतलब अगर इंडिया इतना development की तरफ जा रहा है हम लोग उस तरीके से नहीं जा पारे क्या वज़ा है सोच में फरक है कि जो इंडियन्स यह समझते हैं कि मतलब अगर पाकिस्तान में जाएंगे कैसी सिच्वेशन रहेगी किसी को पता चलेगा कि यह इंडियन्स हैं यह इंडियन्स हैं वो क्या रियक्ट करेंगे मैं आपको कोशिश करता हूँ अभी live कोई ना कोई example दूँ और मैं अभी किसी स बात करूंगा जी इंडिया से महमान आये हैं रेंडमली किसी से भी बात करूंगा और उनका रेक्शन देखेंगे कैमरामैन आए मेरे साथ सार हमें एक मिन का बस शरा मुका दिजिए अस्वालेकूम अलेकूम कैसे आप अल्हम्दूल्लाइब अस्वालेकुम यह जो दो भा कि के पाकिस्तान एक पेसिनाइड कांडरी है और ये विजिर्थ होने चाहिए पाकिस्तान fått यह को दस में से आठ लोग यही कहेंगे महबब चाहते हैं और वाम वेलकम करते हैं लेकिन फिर भी रिलेशन क्यों नहीं बेहतर हो बस असल में यह पॉलिटिक्स जो है हमारी जो सियासत है यह लोगों को मिलने नहीं दे रही अब देखें क्रिकट जो है एक पीसफुल गेम है हम यह चाहते हैं हम यह जाते हैं उसमें भी स्यासत नहीं आने चाहिए पाकिसान एडिया आपससे में लॉघन हाए हम नीबर यह नहीं अपने इसलिए हम आपने रीलेशन की जायी तो टेसे सोझ मेंने नहीं नहीं जूरू हूँई हूँए उसनी भी उह इसी है टो यहरे आएंगे हम यहां से वहां जाएंगे तो रिलेशन ऐसे ही बेहतर होंगे आम पब्लीक तो महबत करती है नफरत नहीं है हमारा मैं कल का एक्सपीरेंस कहूं आपको कल हम पपना खा गये थे तो एक शौप से हमने कोल्टरिंग खरीदा पैसे दिया वापस आया हमारी गाड़ी म में क्या है लेकिन वो बहुत खाया अप पैसा नहीं लेंगे यहाँ गूड एक्सपीरियंस सार से पूछते हैं डेफिनेटली कोई जगा पे आप वेजड़ करते हैं कुछ अच्छी चीज़ें कुछ बुरी चीज़ें ब्वार्फ करते हैं पाकिस्तान में भी बहुत सी कि फिल्टर में थोड़ा फारख आता जा रहा है रोगों के रवाये में इस त्रीके से ने लोग तुब वही है जमीन भी वही है थोड़ा सा आप लोगों को अब डेफिनेटली इंटरनेट का दौर है अब जितनी भी यूथ हा रही है वो मुच बेटर निकलने वाली है पाकिस्तान की भी पुरी दुनिया की अब सामने आ रहा है अब आप कब तक जूट को प्रमॉट करते रहोगे ही सिद्धी बात करते है आप आप तौरफ एक्सेप्ट धार दुनिया पुरॉट की बात करें नाइटिन्टीन सशेवड़न के बात की बात करते हैं कि उसிसंधैं आती हैं यह चीज़ें आती हैं हम पीस ही महबबत की कोशिक करेंगे उसने पहले की हिस्री क्या है आपने पोल simple उसमें समझा दूँ जो ये civilization है ये जो Hindu word आया है ये कहां से आया है ये शिंदू river से आया है सुना है आपने और Hindu कोई मजब नहीं है ये Hindu civilization है और इस civilization के अंदर रहने वाले वो Hindu कैलाते थे अभी आप मुसलमानो तो आप हमने आपको Muslim पाकिस्तान बटने से वो इस civilization की सबसे बड़ी ब्यूटी ये थी अभी पाकिस्तान बटने से वो जो आप खुश्बू ले पाते थे अलग-अलग फूलों की वो आपको फूलों की खुश्बू आप नहीं मिल पारी अच्छा अब थोड़ी सी बात करते हैं सियासी तोर पे थोड़ी सी बात करते हैं कि ये बताएं इस टाम जो पाकिस्तान की कंडिशन जो मीडिया में दिखाई जाती है और जो हकीकत अगर बात करें है भी है आई-एम-फ के पास हमें जाना पड़ता है हमारे पास बजट के लिए उसरी के से पैसे नहीं है हमारी यूथ के अगर बात करें ब्रेंड रेन हो रहा है ये चीजें हो रही है क्या ऐसी कंडिशन में अगर इंडिया से help पाकिस्तान कहता है कि हमें help चाहिए अपने एक ऐसे नेबर कंट्री तो क्या इंडिया help करेगा definitely help तो करेगा लेकिन help may not be in terms of dollars, right? trade की सुरत में? yes, trading शुरू कर सकते हम, right? religious tourism शुरू कर सकते हैं, जैसे हम Jains का ये first delegation आया है तो आगे जाकर के और tourism को अगर बढ़ावा दें, तो definitely visa process easy अगर कर दिया जाए जैसे एक Nehru Liyaqat Pact है, तो उसमें Hindus and Sikhs ये दोनों का mention है जैंस विजट कर सकते हैं, हाँ, ये बोलो यहाँ पर अपनी shrines को विजट कर सकते हैं जैंस and Buddhism ये दो का mention नहीं है, तो अगर दोनों governments ये कर ले अगर उसमें Jain include कर ले, बुद्धिस include कर ले तो हम लोग आएंगे जाएंगे, तो इस तरह से भी बहुत development हो सकता है 1947 की बात करें, यहाँ से हम wind up करेंगे, 1947 के अगर बात करें, Jain community के कितने लोग ये कितनी अबादी population पाकिस्तान में मुझूद थी और आज कितनी मुझूद है आज एक भी जैं नहीं है, 1947 के पहले करीब करीब 40 states, different इलाकों में Jain community थी पाकिस्तान के जो area, 40 areas में, पूरे पाकिस्तान के जो आपके तीन province है, sorry, चार province है चार में वलुचिस्तान में Jainism नहीं था इतना, पर तीन province के अंदर में 40 जगा ऐसी थी, जहां major Jain community का बड़ा hold था तो आज आप कह रहे हैं, एक family भी नहीं है, तो वो कहां गए, आप क्या ख्याल में कहां है सारे के सारे migrate कर गए यहां से, सारे migrate कर गए, लेकिन जो buildings हैं, वो तो साथ में नहीं लेकर जा सकता है यहाँ और अगर हम इन buildings का ख्याल करें, पाकिस्तान की government, पाकिस्तान के अधारे, अगर इन buildings की care करें, इससे दो चीज़ें होगी वो भी दोनों चीज़ें पाकिस्तान के फाइदा के लिए होगी, एक तो हमारा inter-religious जों से relation है, वो बहतर होंगे पीस का message जाएगा, secondly, यहाँ पे tourism आएगे, जेन community हो, हिंदू community हो, sick community हो, वो जब पाकिस्तान में आके अपने मख़भी मकामात को विज़ेंगे, उससे revenue पाकिस्तान को ही आएगा सर, last में कोई message देना चाहें, इस time आप पाकिस्तान में मजूद हैं, इंडिया से आपको बहुत लोग, आप भी मेरी वीडियोज अगर देखते हैं, आप को आइडिया होगा, mostly लोग इंडिया से देखते हैं, क्या message देना चाहेंगे, इस time पाकिस्तान में मुझूद हैं, और इंडिया से mostly आपको लोग देखे हैं, मेरा जो चैनल है, ज्यादा तर इंडिया के लोग, या फिर कुछ पाकिस्तान, बाकी यूखे वगेरा से देखा जाता है, क्या आगरे हैं, देखिए, मैं जहां तक समझ पा रहा हूँ, जितना हम आपस में education, या internet के थूँ, या रोज whatsapp पे बात, या अलग अलग groups में हम जितनी ज़्यादा conversation करेंगे, उतनी दूर होती जाएंगे, बिल्कुल ऐसे ही है, और ये चीज़ें हमें जरूर definitely करनी चाहिए, देखें, social media के आने के बात, बहुत सी misunderstanding दूर होई हैं, और बहुत सी misunderstanding ऐसी हैं, जो के मजीद आने वाले टाइम में दूर होगी, खानों में अगर बात करें, खानों की बात करें,